Hello guys welcome और welcome to my channel Priyanshi Gautam. आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ ये makeup look और ये makeup look उन लेडीज़ के लिए, उन गर्ल्स के लिए होने वाला है जो Newly Bride हैं, जिनकी न्यू शादी हुई है और वो ये वाला makeup कर सकती हैं डेफिनेटली और बहुत ही ज़्यादा ईजी और बहुत ज़्यादा क्लासी और ग्लैमरस लुक मैंने क्रिएट किया है। और I hope आपके, आपको ये वाला जो makeup look है पसंद आएगा और आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। और आप ये वाला लुक किसी भी पार्टी में, किसी भी फ़ंक्शन में करके जा सकती हो। सो वीडियो अच्छी लगे सो लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सो ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो ये है मेरा विदाउट makeup look और आ, मैं अपने makeup करने से पहले अपने बालों में ये वाला हेयर बैंड लगा लूँगी, जिससे कि जो मेरे बाल हैं मुझे डिस्टर्ब ना करें। So as a moisturiser cream मैं यूज़ करूँगी यहाँ पे जॉनसन बेबी क्रीम और आपके पास कोई भी क्रीम हो वो ले ले सकते हो मॉइस्चराइज़र के लिए। सो ये सबसे पहला स्टेप रहता है मॉइस्चराइज़र क्रीम का। सो आप, मैं ये ले रही हूँ जॉनसन्स बेबी का। नेक्स्ट मैं ले रही हूँ Huda Beauty का प्राइमर और ये प्राइमर मैं यूज़ कर रही हूँ, ये मैंने ऑनलाइन लिया है और ये मैंने मीशो से परचेज़ किया है। इसका मैं कोड आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये जो प्राइमर है सेकंड हमारा स्टेप रहता है, ये हमारे जो ओपन पोर्स हैं उसको मिनिमाइज़ करता है और जो हम फाउंडेशन यूज़ करते हैं उससे पहले हमें ये लगाया जाता है। सो आपको बहुत ज़्यादा कंपलसरी है आपको प्राइमर लगाना। नेक्स्ट स्टेप मेरा है ये आ, मेरी आईब्रो को फिल कर रही हूँ मैं आईब्रो पेंसिल से। आपके पास जो भी ब्रश वाली हो, कोई भी किट हो, वो आप यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ये ब्लैक ए डी एस की आईब्रो पेंसिल। सो मैं उससे जितने भी मेरे फिल कर लूँगी, जितने भी मेरे गैप हैं उनको मैं अच्छे तरीके से शेप दे दूँगी इस वाली पेंसिल से। ये भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। और एक कॉम्ब लूँगी मैं, उसकी हेल्प से भी मैं इसको सेट कर लूँगी, जो भी मेरी फिल रह जाएगा सो इससे ब्रश से बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा। सो आपको इस तरीके से कर लेना है। इसी तरीके से मैं दूसरी आईब्रो को भी फिल कर लूँगी पेंसिल की हेल्प से। सो ये आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने फिल कर ली है। उसके बाद मैं ले रही हूँ हिलारी डोडा का ये कंसीलर और ये लिक्विड कंसीलर है, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही अच्छी कवरेज देता है, हाई कवरेज वाला कंसीलर है ये। और मैं अपनी आईब्रो एरिया से स्टार्ट करते हुए इसको पूरी आईलिड पे अप्लाई कर लूँगी, जिससे कि जो मेरी आई है वो आईब्रो है वो मेरी अच्छी तरीके से शार्प दिखेगी, इसलिए मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ इसको। जो हमारी आईब्रो की शेप रहती है बहुत ही ज़्यादा शार्प रहती है, तो वो बहुत अच्छी लगती है, एकदम हाईलाइट होके आती है। सो इसी तरीके से मैं इस हाई हाईलाइटर को, सॉरी कंसीलर को मैं अपनी आईब्रो के ऊपर से इस तरीके से लगा लूँगी, जिससे कि जो मेरी आईब्रो है अच्छी तरीके से हाईलाइट होगी। इस तरीके से आपको अंडर आई एरिया में जहाँ पे भी आपको डार्क डार्कनेस दिख रही है, पिगमेंटेशन है, वहाँ पे आप इसको अप्लाई कर सकते हो। और उसके बाद मैं एक ब्यूटी ब्लेंडर लूँगी, उसकी हेल्प से इसको ब्लेंड आउट कर लूँगी। और ये वाला जो ब्लेंड ब्लेंडर है मैं इसका भी कोड आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सो वहाँ से आप देख लीजिएगा।
अच्छी तरीके से इसको ब्लेंड कर लूँगी मैं। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ ये पाउडर, लूज़ पाउडर की हेल्प से इसको मैं सेट कर लूँगी, जिससे कि जो मेरी जो हमने कंसीलर अप्लाई किया है वहाँ पे कोई भी क्रीज़ ना रहे और फटा-फटा सा नहीं रहेगा। उसके लिए हमें लूज़ पाउडर अप्लाई करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी रहता है। सो ब्रश की हेल्प से मैं इस तरीके से कर सक, कर रही हूँ। आप चाहो तो ब्लेंडर की हेल्प से भी कर सकते हो इसको। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है आई शेडो पैलेट और आई शेडो में से मैंने पिक किया है ये ब्राउन शेड और एक ब्रश की हेल्प से, स्मॉल ब्रश की हेल्प से इसको मैं अप्लाई कर रही हूँ अपनी आई क्रीज एरिया में। अब पूरी लेट पे आप, मैं इसको अप्लाई कर लूँगी। आपको पूरी लेट पे अप्लाई कर लेना है इसी तरीके से और आपको अच्छे तरीके से ब्लेंड आउट करना है। आपको बहुत ज़्यादा नहीं लेना, एक बार में थोड़ा-थोड़ा करके लेना है और उसको जितना भी एक्स्ट्रा है मैं उसको वहाँ पे झाड़ रही हूँ, जिससे कि जो एक्स्ट्रा मेरी आइज़ पे ना रहे। थोड़ा-थोड़ा ही मैं इसको अप्लाई करूँगी आई पे। अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेना है आपको। इसी तरीके से मैं अपनी दूसरी आई में भी इसको क्रीज एरिया से स्टार्ट करते हुए ऊपर तक मैं इसके लेके जाऊंगी और पूरी आई में इस तरीके से अप्लाई कर लूँगी। उसके बाद मैं ले रही हूँ यहाँ पे ये पिंक कलर और ये पिंक कलर भी मैं अपनी आई बॉल पे स्टार्ट करूँगी। आई बॉल से इस तरीके से आपको ऊपर से इसी का कोट देना है एक और। जो हमारी जो मैंने जो आउटफिट पहना यानी जो साड़ी पहनी है वो इस कलर की है, पिंक कलर है उसमें और एक और कलर है वो अभी आपको पता चल जाएगा। सो मैंने इसी तरीके से आप, आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे अप्लाई कर लिया ये पिंक कलर और इसी तरीके से दूसरी आई में भी अप्लाई कर लूँगी ये वाला पिंक कलर। उसके बाद मैं ले रही हूँ ये कंसीलर जो मैंने अभी अप्लाई किया था वही वाला कंसीलर मैं अपनी आई क्रीज एरिया से स्टार्ट करती हुई अपनी आई बॉल पे अप्लाई कर लूँगी इस, इस तरीके से। और बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है इस तरीके से आइज़ में कंसीलर लगाने के बाद कट क्रीज़ वाला जो हमारा लुक आता है बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है, बहुत ही ज़्यादा क्लासी लगती है हमारी आइज़ जो है। सो आप इस तरीके से कर सकते हो। और इसी के ऊपर मैं ये स्काई ब्लू कलर अप्लाई कर रही हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो जो मैंने साड़ी पहन रही हूँ उसमें दो कलर हैं, पिंक कलर है और स्काई ब्लू कलर की साड़ी है। सो इस तरीके से आप कर सकते हो। और मैं यहाँ पे कोई ब्रश यूज़ नहीं कर रही हूँ, अपनी फिंगर की हेल्प से इसको ब्लेंड करूँगी। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, आपको यहाँ पे ब्रश यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना क्योंकि ब्रश की हेल्प से इतनी अच्छी तरीके से ब्लेंड, ब्लेंड नहीं हो पाता है। आप फिंगर से हेल्प, फिंगर से करोगे तो अच्छे तरीके से ब्लेंड हो जाता है। सो आप इस तरीके से फिंगर से कर सकते हो। उसके बाद जो क्रीज़ है हमारी उसमें आप ब्रश की हेल्प से कर सकते हो, ब्रश यूज़ कर सकते हो वहाँ पे। ये आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे तरीके से ब्लेंड हो चुका है। इसी तरीके से मैं अपनी दूसरी आई में भी कंसीलर को अप्लाई कर लूँगी यहाँ पे। और यहाँ पे मैं यही वाला जो कलर लिया मैंने, आसमानी कलर जो है स्काई ब्लू कलर, वही अप्लाई कर लूँगी इस यहाँ पे। उसके बाद अगेन मैं यहाँ पिंक ले रही हूँ और पिंक कलर मैंने यहाँ से पिक किया है और अपनी आउटर we में यहाँ पे अप्लाई कर दूँगी इस तरीके से। आप देख सकते हो ब्रश की हेल्प से आउटर we में आपको अप्लाई कर लेना है दोनों साइड में।
ये आप देख सकते हो कितनी खूबसूरत लग रही है मेरी आइज़। अभी आपको फाइनल जो मेरी आइज़ का रहेगा वो आप देखिएगा, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेगी ये करने के बाद में। आपको फिर अगेन जो हमने स्टार्ट स्टार्टिंग में हमने जो ब्राउन कलर लिया था, आपको अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेना है, जिससे कि जो हमारी आइज़ हैं अच्छे तरीके से उभर के आएँगे, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेंगी। आपको इस तरीके से करना है, ब्लेंड आउट अच्छे तरीके से करना है आपको। ये आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है। उसके बाद मैं ये फॉल्सीज लगा रही हूँ यहाँ पे, और उसके बाद मैंने यहाँ पे पिंक कलर लिया है अपनी लोअर लैश लाइन में अप्लाई करूँगी इसको और अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लूँगी इस ब्रश की हेल्प से। ये करने में थोड़ा सा ना आइज़ में थोड़ा स्मोकी आई जैसा लगता है, तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है हमारी आइज़ इस तरीके से। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ काजल, काजल अप्लाई कर रही हूँ मैं यहाँ अपनी आइज़ में। ये वाला काजल जो मैंने लिया ये ब्लू हेवन का है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और बहुत ही ज़्यादा लगाने के बाद एकदम बोल्ड आइज़ लगती हैं। उसके बाद मैं ब्रश की हेल्प से इसको भी स्मच कर लूँगी, जिससे जो मेरी आइज़ का लुक है थोड़ा सा और ज़्यादा एलिगेंट लगे और थोड़ी सी आइज़ बड़ी बड़ी लगेंगी और बोल्ड दिखेंगी। उसके बाद अगेन मैंने यहाँ पे लिया है ये वाला कंसीलर, और कंसीलर मैं यहाँ पे अप्लाई इसलिए कर रही हूँ जो भी हमने अपनी आई शेडो अप्लाई किया है आइज़ में वहाँ पे नीचे आ जाता है। सो अच्छे तरीके से शेप देने के लिए मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ और यहाँ पे और हाइड करने के लिए अपने डार्क सर्कल को अच्छे तरीके से यहाँ अपने अंडर आई एरिया में इसको अप्लाई कर लूँगी। ये आप देख सकते हो, और ब्लेंड कर दूँगी ब्लेंडर की हेल्प से। आपको अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेना है, जितने भी हाइट हो जाएँगे हमारे सर्कल हैं, डार्क सर्कल हैं, स्पॉट्स हैं वो, और, और जितने भी जगह हैं हमारा एरिया है ब्लैकनेस जहाँ पे भी है, हमें इस तरीके से आपको जो है कंसीलर अप्लाई कर लेना है, आपको ब्लेंड कर लेना है उसके बाद में अच्छे तरीके से। आपको ये जो ब्लेंडर लेना है आपको अच्छे तरीके से पहले निचोड़ लेना है, उसके बाद ही आप अप्लाई कर कीजिएगा, वरना जो भी हम इसमें अप्लाई कर रहे हैं इसको जो फाउंडेशन वगैरह हम जो लगाते हैं वो सारा इस वाले ब्लेंडर में आ जाएगा। सो आपको पहले निचोड़ लेना है अच्छे तरीके से पानी में, उसके बाद ही इसको अप्लाई करना है। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ ये फिट मी का फाउंडेशन, और इसका S P F one fifteen है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, और ये ऑल स्किन टाइप है, आप इसको किसी भी स्किन के लिए यूज़ कर सकते हो। बहुत ज़्यादा अच्छा है ये वाला जो फाउंडेशन है। इसको भी मैं अपने पूरे फेस पे और फिंगर की हेल्प से इस तरीके से टैप टैप करके कर लूँगी और पूरे नेक एरिया पे भी इस तरीके से लगा लूँगी और ब्लेंडर की हेल्प से इसको ब्लेंड आउट कर लूँगी अच्छे तरीके से। आप देख सकते हो ये मेरे फेस पे अच्छी तरह से अप्लाई हो गया है और आपको अभी बहुत ज़्यादा लग रहा हो कि मैंने बहुत ज़्यादा लगाया है ऐसे, बट ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लगाने के बाद में आपको थोड़ा लगेगा, बट थोड़ा मेकअप को सेट होने में थोड़ा टाइम लगता है। सो सेट हो जाए उसके बाद बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ ये कॉम्पैक्ट पाउडर, आप जो भी ले सकते हो। मैंने कॉम्पैक्ट लिया है, उसको अच्छे तरीके से फाउंडेशन के ऊपर से अप्लाई कर लिया है। इसको अप्लाई करना बहुत ज़रूरी है कंडीशन उसके सॉरी फाउंडेशन के बाद में, because हमारी जो स्किन है फटी फटी नहीं रहेगी, जो हमारा कैकी और पैची नहीं रहेगा हमारा जो फाउंडेशन है। सो आपको अप्लाई करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद मैं यहाँ पे कर रही हूँ कॉन्टोर। इस तरीके से आपको करना है और जैसे मैं कर रही हूँ, और हल्के हल्के से आपको ब्लेंड कर देना है इस तरीके से। और इसका लिंक भी मैं आपको दे दूँगी, सॉरी कोड दे दूँगी आपको, आपको मिल जाएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे अपने चीक्स को इसे हाईलाइट कर लिया इस तरीके से, आप देख सकते हो। ये भी बहुत ही ज़्यादा हाईलाइटर है। इसको मैंने ऑनलाइन नहीं परचेज़ किया, इसको मैंने ऑफलाइन परचेज़ किया है। सो मैं इसका कोई भी लिंक नहीं दे सकती हूँ आपको। और इस तरीके से अपनी नोज़ पे और लिप्स के ऊपर यहाँ पे फोरहेड पे और अपने आईब्रोज़ के आसपास यहाँ पे अप्लाई कर लूँगी। बहुत ही ज़्यादा लगाने के बाद में बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो जाती हैं ये जो हमारे हाई पॉइंट्स रहते हैं। उसके बाद inner corner inner corner eye के इनर कॉर्नर पे मैं इस तरीके से अप्लाई कर लूँगी। ये भी लगाने के बाद में जो हमारा आई का एरिया रहता है बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो जाता है। सो इस तरीके से आपको अप्लाई करना है। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ ये वाली डार्क और रानी कलर की लिपस्टिक है। ये बहुत ही ज़्यादा मैट में है, बहुत ज़्यादा सुंदर है ये। सो आप देख सकते हो ये है मेरा फाइनल लुक। और उसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ ये मेकअप फिक्सर। आपको मेकअप फिक्सर भी इसका कोड दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये भी मैंने ऑनलाइन ही परचेज़ किया है, बाय किया है। सो गाइस ये है मेरा फाइनल लुक। कैसे लग रही हूँ मैं इस वाले मेकअप लुक में? I hope आपको ये वाला लुक पसंद आएगा। अगर पसंद आए सो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।